है guys, welcome to DMTC mechanical education. दोस्तों, जैसा कि मैं हमने बात करी थी कि भाई आपको दो पेपर तैयार करवा दिए मैंने NPCIL के कि भाई किस तरीके का पेपर आता है और क्या-क्या नए-नए चेंजेस हुए हैं, वो सारी चीज़ें मैंने आपको प्रोवाइड किया था। प्लेलिस्ट अगर नहीं चेक किया या पुराने पेपर्स नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक कर लेना, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। वैसे ये फर्स्ट पार्ट है जिससे क्वेश्चन NPCIL में बनते हैं, वो सब मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं। यदि इनमें कोई कमी रहती है, आपका कोई सजेशन है तो कमेंट करके दे ही देना और लाइक जरूर कर दीजिए। ठीक, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि मैंने सब्जेक्ट वाइज अलग कर दिया है, थर्मोडायनेमिक्स। देखिए थर्मोडायनेमिक्स के लॉज जो है, जैसे लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, इसमें आपका बॉयल्स लॉ है, चार्ल्स लॉ है, ठीक है, और इसके अलावा एवोगैड्रोस लॉ है, और भी जो जितने भी लॉ है वो सब आपको पता होना चाहिए। इवन आपका ज़ीरोथ लॉ और भी आपका फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, ठीक, और थर्ड लॉ, ये सब आपको पता होने चाहिए। यदि इन सब के बारे में आपको नॉलेज है कि या किस चीज़ को डिफाइन कर रहे हैं, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, है ना, फॉर्मूलाज क्या होते हैं, वो सब आपको अगर पता है तो बिल्कुल आपका ये टॉपिक अच्छा है। साथ ही बात करें यहाँ पर आपका enthalpy, entropy, internal energy, types of properties like आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है, इनके चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं और उसमें पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, कौन सा एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है, मतलब इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं। सिस्टम्स के बारे में जैसे ओपन सिस्टम है, क्लोज सिस्टम है, आइसोलेटेड सिस्टम है, ठीक है, तो वो चीज़ भी है। और यूनिट्स कन्वर्जन ध्यान रखिएगा, इन सवाल टॉपिक्स में से अगर किसी के ऊपर सब जो क्वेश्चन बनते हैं वो चाहिए तो मुझे सिर्फ और सिर्फ कमेंट कर दीजिएगा और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम मेरा नीचे मैंने आपको बायो में लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, और वहाँ पर आपको मैं उन चीज़ों के बारे में चीज़ें मेरे पास अवेलेबल है, लेकिन मैं कितनी सारी चीज़ें डाल सकता हूँ। तो यूनिट कन्वर्जन जरूर देखिएगा, जैसे वन बार में क्या होता है, वन पास्कल में क्या होता है, इस तरीके से होते हैं। और इवन आपके जो कि फिगर आउट होते हैं बहुत सारे, वो भी देख लीजिएगा, है ना। और इसी के साथ ही थर्ड जो कि साइकिल्स है, जैसे कार्नोट, डीजल और ऑटो, इन तीन में से किसी एक पे सवाल बनता है। नॉर्मली आपका डीजल साइकिल के ऊपर देखने को मिलता ही है, one two isentropic, one constant pressure, one constant volume, है ना, ये सही है। इसके अलावा थोड़ा एक्स्ट्रा में आप पढ़ लीजिएगा साइकिल्स के बारे में। न्यूमेरिकल की अगर बात की जाए तो रेफ्रिजरेटर पे बनता है, हीट पंप पे बनता है, हीट इंजन पे बनता है, और गैस इक्वेशन जैसे पी वन वी वन है ना, P V T is equals to constant वाला होता है ना, तो इस पर भी नॉर्मली क्वेश्चन देखने को मिलता है। नॉर्मली आपका जो सी ओ पी और रिलेवेंट क्वेश्चन होते हैं वो दो हीट पंप हीट इंजन के बीच में कंपैरिजन करके भी पूछ सकता है। नॉर्मल यूँ ना समझे कि सिर्फ हीट पंप के ऊपर ही सवाल पूछेगा, मैं फॉर्मूला लगाऊंगा, पुटअप करूँगा और आंसर आ जाएगा, ऐसा नहीं है। दो डिफरेंस भी करके देखिएगा, हो जाएगा क्लियर। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हीट ट्रांसफ़र का। वैसे मैं बता दूं पार्ट ए में मैंने वन जो है ये, इसमें सिर्फ आठ सब्जेक्ट्स को इंक्लूड किया है, जो कि प्रीवियसली क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उस आधार पे मैंने यहाँ पर आपको इनके ऊपर दे रहा हूँ। सेकंड पार्ट में भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं तो उसको भी ज़रूर देखिएगा। और हाँ, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो मैंने करवाए हैं वो अगर नहीं देखे हैं तो मस्ट कह रहा हूँ वो देख लीजिए, क्वेश्चन बैठते हैं प्रीवियस ईयर के।
जैसे कि आप यहाँ पे हीट ट्रांसफ़र की बात करें, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, यहाँ मैंने आपको बताया है वेरी इंपॉर्टेंट और ये है इंपॉर्टेंट, है ना। तो कंडक्शन से तो बहुत ही कम ना के बराबर ये इंटरव्यू क्वेश्चन बन सकता है, बट आपका कन्वेक्शन और रेडिएशन पे तो बन सकता है सवाल, क्योंकि कन्वेक्शन के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो आगे मैं आपको बताऊंगा, है ना। लॉज की बात करें तो फोरियर्स लॉ, बोल्ट्जमैन लॉ जो कि एमिसिव पावर होता है, और विंस लॉ, इनके ऊपर कोई ना कोई तो क्वेश्चन बन ही जाता है, तो ध्यान रखिएगा। कन्वेक्शन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे मैंने जैसा कि बोला, जैसे रेनॉल्ड्स नंबर हो गया, प्रांडल नंबर हो गया, ग्राशॉफ नंबर हो गया, स्टैंटन नंबर। देखिए ये क्वेश्चन ये इसके ऊपर बनता ही बनता है कि वो कौन सा नंबर है कन्वेक्शन के लिए जिसमें आपका दो और भी नंबर जो हैं इनमें से तीनों में से वो भी इंक्लूडेड होते हैं। तो इस तरीके से सवाल आता है। फॉर्मूले पे जरूर ध्यान दीजिएगा, रेनॉल्ड नंबर हो, प्रांडल नंबर हो, ग्रेशॉफ नंबर हो, बायोट नंबर हो, नेसल नंबर हो, कोई भी हो, ठीक। एल एम टी डी ये भी one of the most important question लेके आता है एन पी सी I L की तरफ से, इसीलिए मैंने इसको वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखा है। जनरली कोई ध्यान नहीं देता है। Log mean rhythmic, log mean temperature difference, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ये नॉर्मली आपका जो हीट एक्सचेंजर्स होते हैं उसमें ज़्यादा काम में लिया जाता है। तो एल एम टी डी के बारे में ज़रूर पढ़ लें। Absorptivity, reflectivity, transmittivity, black body, white body, grey body जो होता है ना, नॉर्मली इनके लिए रो की वैल्यू, अल्फा का वैल्यू, ऐसा एक क्वेश्चन होता है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक। और इसके अलावा आपके न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। वैसे बता दूं आपको एब्जॉर्प्टिविटी का जो ये मैंने बताया ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एमिसिव पावर का फॉर्मूला ज़रूर ध्यान रखना क्योंकि इस पर नॉर्मली क्वेश्चन बन जाता है। न्यूमेरिकल छोड़ना मत, मैं शुरू से बोल रहा हूँ, न्यूमेरिकल जितने मैं बोल रहा हूँ वो सारे कर जाना, है ना। अब बात करें आपके मैकेनिक्स के ऊपर तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम रेंज एंगल जो है ये 45 डिग्री देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन एनपीसीआईएल के अंदर बहुत ही बार पूछा गया है, इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंट की, वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में डाल रहा हूँ, ठीक है। और इसी के साथ ही आपका डायनामिक्स के ऊपर देखें तो यहाँ डायनामिक्स और मैकेनिक्स, इसमें डायनामिक्स के जो परिभाषा होती है उससे क्वेश्चन बनता ही बनता है, एनपीसीआईएल में पूछा जाता है। तो डायनामिक्स में और मैकेनिक्स में क्या डिफरेंस है ये ध्यान रखिएगा। और साथ ही आप रिजल्टेंट फोर्स का एक क्वेश्चन होता है वो आपको बिल्कुल मिलेगा, न्यूमेरिकल इसका आता ही आता है। और इसी के साथ ही सिस्टम ऑफ द पुली जो कि न्यूमेरिकल, देखिए ये मैं उन टॉपिक्स को ज़्यादा मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ जो एनपीसीआईएल में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ऐसा ना सोचे कि बस मेरे को इन्हीं सब्जेक्ट्स को और इन टॉपिक को कर जाना है, बस हो गया मेरा काम, ऐसा नहीं है। आपको मतलब जो चीज़ें करनी है वो तो मैं ये दे ही रहा हूँ, इसके अलावा भी ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और नंबर ऑफ सिस्टम के बाद, सिस्टम ऑफ पुली के बाद में आपका केम नोमेनक्लेचर प्रोफाइल आइडेंटिफिकेशन, इसमें आपका जो बेस सर्कल होता है ना, बेस सर्कल वाला क्वेश्चन, ये one of the most important question है, तो ध्यान रखिएगा, एनपीसीआईएल में पूछा जाता है। तो इसी के साथ ही तो आग बंद करके बेस सर्कल ना लगाए, और भी नोमेनक्लेचर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फ्रिक्शन एंगल के ऊपर क्वेश्चन बनता है और इनर्शिया की यूनिट क्या है, एम की पावर फोर, ठीक है, जो कि एनपीसीआईएल में पूछा जाता है, ठीक। इसके अलावा भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो एनपीसीआईएल लिख रहा हूँ वही है, और भी जो क्वेश्चन है उनमें भी आपसे एनपीसीआईएल में पूछा है। जस्ट लाइक आप 45 डिग्री देखेंगे तो ये भी एनपीसीआईएल में पूछा जाता है। रेफ्रिजरेशन पे अगर बात की जाए तो ये होता है वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन की डेफिनेशन के ऊपर एक स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन बनता है, सीओपी और हीट पंप और रेफ्रिजरेटर के कंपैरिजन में एक सवाल बनता है, कंडेंसर कंप्रेसर। देखिए कंप्रेसर के टाइप्स को भी ध्यान से पढ़िएगा, जैसे रोटरी टाइप है, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल है, ये सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एक रामबाण इलाज हो जाता है कि आपको क्वेश्चंस में ज़्यादा आपको मार्क्स मिल सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली इन चीज़ों पे कोई ध्यान नहीं देता है और नंबर यहीं पे कट जाते हैं। अब देखिए न्यूमेरिकल और थ्योरी दोनों बन सकते हैं, ध्यान रखिए। कंडेंसर और कंप्रेसर को अच्छी तरीके से पढ़िएगा, मैं बोलूँगा इसको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाइए, है ना। और जो कि रेफ्रिजरेंट के बारे में जो कि केमिकल्स होते हैं ना, रेफ्रिजरेंट जो इस्तेमाल होते हैं, वो ध्यान रखिएगा। साइकोमेट्रिक चार्ट के लिए आप ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, हाँ एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ये साइकोमेट्रिक चार्ट का मैंने एक अच्छी तरीके से नोट्स तैयार किया था मेरे टाइम पर। अब मैं आपको वो चीज़ जो है अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, ज़रूर देख लीजिएगा, जिसमें आपके नॉर्मली ड्राइनेस फ्रैक्शन से और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से तो क्वेश्चन आ सकता है इनमें से। ये तो है आपका न्यूमेरिकल वाला टॉपिक, और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर जो है या तो लाइन के कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछते हैं या तो डेफिनेशन के कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछते हैं। बाकी आने की संभावना अगर फिजिक ये साइक्रोमेट्रिक चार्ट से आता है तो यही आएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चले तो temperature of the compressor in the refrigerator. देखिए ये ऐसा क्वेश्चन है जो नॉर्मली किसी पेपर में देखने को नहीं मिलता है, तो मैंने इसीलिए इसको स्टार की कैटेगरी में दिया है, क्योंकि NPCIL ऐसा क्वेश्चन पूछ चुका है एक बार। तो टेम्परेचर कंप्रेसर का कितना होता है रेफ्रिजरेटर के पीछे, ये एक बार जरूर ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन के ऊपर। Question number seven, lines represent in psychrometric chart. मैंने बोला ना आपको dew point temperature, dry bulb temperature, wet bulb temperature, है ना, ये सभी का लाइन्स जरूर ध्यान रखना है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का क्या होता है, है ना, ऐसे। प्योर सब्सटेंस टी एस डायग्राम को अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, इस पे से क्वेश्चन बनने की संभावना है। तो ये NPCIL से क्वेश्चन आता ही आता है। तो देखिए रेफ्रिजरेटर में भी मैंने आपको पिछली बार जो एक वीडियो मैंने दिया था कि यार rawatbhata के पेपर में चेंजेस हुए हैं, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो वो आपको बिल्कुल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, आई कार्ड में जरूर देखिएगा। और बात की जाए आपके स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल से क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, वन ऑफ द बहुत टफेस्ट सब्जेक्ट मानते हैं लोग, लेकिन इसमें अगर आप तैयारी सही से कर लो तो काफ़ी अच्छे नंबर भी दिला सकता है। जैसे कि लाइक मैथ्स है ना, जैसे कि बीम और सपोर्ट, इसके ऊपर न्यूमेरिकल बनने का सबसे ज़्यादा चांसेस तो आता ही आता है, न्यूमेरिकल पूछा ही जाता है, ठीक है, NPCIL को ध्यान में रखिए। डिफ्लेक्शन के ऊपर एक न्यूमेरिकल बनता है, या तो ये भी पूछ सकते हैं, जैसे कि मैंने पिछले पेपर में बताया था कि यदि अगर पॉइंट लोड यहाँ लगाए तो ये बैंड करेगा और तो ये टूटेगा कहाँ से, तो ये पॉइंट आउट सपोर्ट से टूटेगा। और इफेक्टिव लेंथ के ऊपर फॉर्मूला और न्यूमेरिकल दोनों ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस पे से क्वेश्चन बन सकता है। नॉर्मली आपके फॉर्मूला नहीं, आपका जो कंडीशन है उस पर न्यूमेरिकल बनने का चांसेस ज़्यादा है। Mechanical properties just like elasticity, plasticity, इनमें से एक ना एक तो आ ही जाता है, है ना। और स्ट्रेस स्ट्रेन के बारे में आपको पता होना चाहिए, थोड़ा कर्व के बारे में भी ध्यान रखिएगा। कर्व जो है ना सी यू आर वी ई, ठीक है, कर्व देख लीजिएगा इसका। स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम में माइल्ड स्टील का ही क्यों बना रहे हैं, ठीक है, और इस तरीके से है। और बात की जाए आपके लिए inertia, section modulus, bending moment, torsional equation, इसमें न्यूमेरिकल फॉर्मूला और थ्योरी भी ध्यान रखिएगा, है ना। तो मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, एक इस तरीके से क्वेश्चन पढ़ के जाना कि यदि अगर सेक्शन मॉडुलस अगर बढ़ाया जाए तो बेंडिंग मोमेंट पे क्या डिफेक्ट आएगा, है ना, तो वैल्यू घट सकती है, ठीक है। ऐसा कुछ क्वेश्चन आपके NPCIL में पूछा जा चुका है।
सेवन्थ पे अगर देखें तो Hooke's law, types of the stress, hoop, hoop stress, longitudinal stress, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। देखिए हुक्स लॉ जो है आपको पता ही है कि stress is directly proportional to strain within the elastic limit, clear है ना। तो वो चीज़ ध्यान रखने का। और आपके रिवेट के ऊपर जो आपके जैसे क्रशिंग, शेयरिंग, ये जो एक आपको डेफिनेशंस होती है, इनके बारे में पढ़ लेना, फॉर्मूले भी याद रखना। मोर सर्कल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं आता है, बाकी नॉर्मली आपका जो है एक मोर सर्कल में लाइन आता है तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये किसको कर रहा है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। NPCIL ना सिर्फ आपका पेपर के तरीके से जबकि इंटरव्यू के तरीके से भी सवाल पूछती है। फ्लूइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक मशीन्स के बारे में अगर बात करें तो यूनिट, फॉर्मूला और न्यूमेरिकल, ये तीनों अगर जहाँ मिलती है वो डेंसिटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी, इन टर्मिनोलॉजी को अच्छी तरीके से समझिएगा, इन पे भी फॉर्मूले बेस्ड जो है न्यूमेरिकल बन जाते हैं, ठीक। और क्वेश्चन नंबर टू पे देखें तो viscosity, kinematic viscosity, unit definitions, इनके ऊपर आपका सवाल बनता है। अब बात कर रहा हूँ स्पेशल जो कि एब्सोल्यूट प्रेशर के बारे में, सरफेस टेंशन, कैपिलरिटी और सरफेस टेंशन फोर्स। ध्यान रखना सरफेस टेंशन और सरफेस टेंशन फोर्स में डिफरेंस होता है, ठीक है। और इसमें नॉर्मली बबल का बनना, इस तरीके से सवाल देखना। और फैक्ट बेस्ड जितने भी NPCIL में सवाल बन सकते हैं वो चीज़ आपको ज़रूर ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि इस पे से ही कॉन्सेप्चुअली बैठता ही बैठता है। और बात की जाए आपके मेटा सेंटर है, मेटासेंट्रिक हाइट, ये आपके NPCIL के अंदर काफ़ी पूछा जाता है। ये तो ये कहाँ से कहाँ तक किस बिंदु के बीच में होता है, ऐसे ध्यान रखिए, है ना। और जो कि आपके measurement device, venturimeter, orifice meter, pitot tube, anemometer, hygrometer, hydrometer और भी बहुत सारे होते हैं, तो इनके ऊपर ध्यान देना। मोस्टली आपका वेंचुरीमीटर के ऊपर पूछता है, पीटो ट्यूब के ऊपर पूछता ही पूछता है, और एक आपका हाइड्रोमीटर के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसको बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें, मेजरिंग डिवाइस को अच्छी तरीके से कीजिएगा। वैसे मेरे पास में हर एक चीज़ का एक स्पेसिफाइड नोट्स है, सब कुछ है, तो आप टॉपिक बोलेंगे तो ही मैं चीज़ अपलोड करूँगा। और बात करें तो यहाँ पे seven question, rate of discharge, जैसे numerical Q is equals to A V की बात करें तो इस पर न्यूमेरिकल बन सकता है। आ, आपके यहाँ पे जो टाइप ऑफ द फ्लोज जो हैं, जैसे जो स्टेडी फ्लो है, यूनिफॉर्म फ्लो है, है ना, फ्री वर्टेक्स फ्लो है, ये पता होना चाहिए। बर्नौलीज इक्वेशन के बारे में पढ़ लेना और यूलर, यूलर इक्वेशन ये कहाँ लागू की जाती है, इनका फॉर्मूला क्या होता है। वैसे बर्नौलीज इक्वेशन अगर बात करें तो NPCIL का बहुत मोस्ट फेवरेटेबल क्वेश्चन होता है। और इसी के साथ ही आपका जो कि हाइड्रोलिक कोफिशिएंट्स होते हैं, just like contract coefficient of contraction, velocity, discharge, ये इनके बारे में ज़रूर ध्यान देना। और नॉच एंड वियर में सिपोलेटी वियर के ऊपर अच्छी तरीके से पढ़ जाना, क्योंकि इस पे क्वेश्चन बनता है कि सिपोलेटी वियर किस तरीके का आपको देखने को मिलता है। बहुत सारे लोग ध्यान भी नहीं देते कि यार ये वियर जो है ये क्या है, नॉच है तो क्या है, ऑरिफिस है तो क्या है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे बात करें तो loss of the loss of head due to friction, ये one of the most important question है, मैंने यहाँ लिखना भूल गया, ठीक है, ओके। तो ये हो गया आपका one of the most important question जो कि ट्वेल्थ है, loss due to head, Darcy's equation अच्छी तरीके से पढ़ लेना, है ना, ये चीज़ आपको यहाँ पे मैंने कर दिया है। और जिसमें कि आप देख सकते हैं फ्लो फॉर्मूला, वैसे मैं आपको बता दूँ four F L V square upon two G D, क्या है, टू जी और डी, ठीक। चलिए अब वन पॉइज में कितने होते हैं, देखिए कन्वर्जन तो सारा ही पड़ जाना, कुछ भी मत छोड़ना और यूनिट बिल्कुल मत छोड़ना कि किसकी क्या यूनिट है। अभी पिछली बार ही पूछा था कि भाई मीटर स्क्वायर पर सेकंड, ये सब है अलग एक NPCIL के पेपर में। न्यूमेरिकल पे बात करें तो देखिए head loss due to friction, जबकि आपको अगर रेनॉल्ड्स नंबर दे रखा है तो sixteen upon R E R N जो भी बोल लो, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवनटीन जो कि Reynold number, Froude number, Weber number, Euler number, Mach number. तो देखिए रेनॉल्ड नंबर पे क्वेश्चन आपका बनता है कि भी इनर्शिया टू द क्या होता है, तो ये होता है विस्कस फोर्स। इम्पल्स टर्बाइन के बारे में एक क्वेश्चन बन सकता है फॉर द हाई हेड, जैसे पेल्टन व्हील होता है, एफिशिएंसी होती है। कैविटेशन के ऊपर सवाल बनता ही बनता है, आपको बता दूं मैं यहाँ पर, जो कि सेंट्रीफ्यूगल पंप और वेपर प्रेशर। एक क्वेश्चन यूँ भी बनता है कि स्पेसिफिक स्पीड किसकी ज़्यादा होती है, हेड किसका ज़्यादा होता है, तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, है ना। तो इसके ऊपर एक ट्रिक होता है, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जैसे आप ऊपर से ध्यान रखना, पी एफ के है ना, पी एफ के है ना, तो पी का मतलब क्या है, सबसे ऊपर है ना, तो इसका हेड ज़्यादा होगा, और के के लिए अगर बात करें तो इसका स्पेसिफिक स्पीड ज़्यादा होगा, ठीक। चलिए बात करते हैं आपका नेक्स्ट, यहाँ पर थ्योरी ऑफ मशीन के सब्जेक्ट पे चले तो ये होगा आपके इन्वर्जेंस। इन्वर्जेंस का एक भी सवाल मत छोड़ना, और इसकी ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, बस कमेंट जरूर कर दीजिएगा, या फिर मैं आपको टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर आपको अगर ग्रुप में अगर आप बोलेंगे तो इन्वर्जेंस के बारे में नोट्स वाइज मैं यहाँ पे एक चीज़ जरूर दूंगा कि ट्रिक्स याद रखना, जैसे सिंगल स्लाइडर क्रैंकचेन मैकेनिज्म, तो सिंगल पेन उसका वाइट जीनोम, तो जीनोम इंजन के लिए पूछते हैं, है ना। और पेंटोग्राफ यानी कि सिंगल पेन बोला है ना, तो पेंटोग्राफ के लिए भी सिंगल स्लाइडर क्रैंकचेन मैकेनिज्म ही इस्तेमाल होता है। तो ऐसी मैंने ट्रिक्स बना रखी है। तो इसी के साथ ही आपके lower pair and higher pair का एक दो चार ऑप्शन दे देगा, इनमें से कौन सा लोअर पेयर है हायर पेयर है, है ना। और आप Newton's law of motion, momentum, inertia, pulse, ये सभी चीज़ें जरूर ध्यान रखिएगा, न्यूमेरिकल एक भी मत छोड़ना। ये नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें तो न्यूमेरिकल बनता है एंगुलर वेलोसिटी के ऊपर, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, two pi N upon sixty, है ना। और इसी के साथ ही आपका जो कि mechanism made by the link कितनी ज़रूरत होती है, चार होती है। ये ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन है जो कोई ध्यान नहीं देगा तो इसीलिए लिख दिया है। फोर बार डबल लीवर और आपका सिंगल स्लाइडर, डबल स्लाइडर, इनके इन्वर्जेंस अच्छे से ध्यान रख लेना। न्यूमेरिकल जो कि इंस्टेंटेनियस सेंटर जो कि N N minus one by two जो होता है, इस पर सवाल बन जाता है। ये एग्जाम में इतना प्रेशर होता है कि नॉर्मली फॉर्मूले याद भी नहीं आते हैं, है ना। और बात करें आपके यहाँ पे हुक्स जो है, हुक जॉइंट जो होता है वो किसके बीच में अवेलेबल होता है, तो ये इंजन और डिफरेंशियल के बीच में होता है, है ना। और न्यूमेरिकल जो कि बेल्ट के लेंथ पे जैसे कि आपका टेंशन जो है three T C centrifugal tension के तीन का तीन गुना करके बराबर होता है। और इस पर ध्यान दीजिएगा जो कि गियर अरेंजमेंट कैसा ये क्वेश्चन कई, कई बार पूछ लिया जाता है, है ना। और जिसमें कि आप देख सकते हैं जैसे बेवल गियर है, स्पाइरल गियर है, स्पर गियर है और हेलिकल गियर है, तो इन सभी चीज़ों में आपको ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन स्पेशली अगर आता है तो ट्वेंटी डिग्री फुल डेप्थ पर जो है कितने टीथ होते हैं, तो गियर में ये अठारह टीथ होता है, टू थर्ड गियर, जो कि fourteen and half full depth के लिए बत्तीस टीथ की ज़रूरत होती है। तो ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि ध्यान देने लायक है।
नेक्स्ट आप देख सकते हैं फ्लाईव्हील और गवर्नर में आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए क्या डिफरेंस है, और इसके जो टाइप्स होते हैं गवर्नर के, उसमें पेंडुलम पंप, पेंडुलम गवर्नर जो है उसमें उसका एग्जांपल है वार्ड गवर्नर, और इसकी हाइट के फॉर्मूले पर एक क्वेश्चन बनता है, न्यूमेरिकल आता है, ठीक है, और जिससे कि eight nine five by N square, अगर एन की वैल्यू दे रखी होगी ध्यान रखिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे जाओगे तो केम नोमेनक्लेचर मैंने आपको बता दिया बेस सर्कल वाला। Question number fourteen, Biffler suspension method का इस्तेमाल जो है क्या फाइंड करने के लिए करते हैं, तो moment of inertia of a body ज्ञात करने के लिए करते हैं। ये बी ए आर सी में भी पूछा जा चुका है, ये आपके एन पी सी एल में भी पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा ऐसे क्वेश्चन। और फिफ्टीन नंबर कास्ट आयरन में कार्बन परसेंटेज कितना है, लिमिट फिट टॉलरेंस, इसकी जितनी भी चीज़ें क्वेश्चन बन सकते हैं ना वो सब ध्यान रखना। अगर आप कहेंगे तो इसके ऊपर के नोट्स मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। बात करें आपका यहाँ पर maximum principal shear stress theory किस, सॉरी शियर स्ट्रेस थ्योरी है ना, तो जिसमें आपका रेनकाइन जो कि ब्रिटल मटेरियल के लिए इस्तेमाल होता है ये पता होना चाहिए। Design of the pressure vessel जो होती है वो हुप स्ट्रेस पे होती है, पता होना चाहिए। की कपलिंग को और शाफ्ट को अच्छे से पढ़ लेना, इसमें न्यूमेरिकल और थ्योरी और क्वेश्चन जो बनते ही बनते हैं। एंड लास्ट यहाँ पे आपका अगर एट सब्जेक्ट बात करें तो मटेरियल इंजीनियरिंग की बात करेंगे, जो कि कास्ट आयरन, एच एस एस और जो कि stainless steel, duralumin, solder, brass, bronze, इन पे तो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, इनमें से कोई सा भी एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कह रहा हूँ। मॉलिब्डेनम और गन मेटल को बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट ना करें, इस पर भी पूछ लेते हैं। और क्यूपोला फर्नेस में ट्यूयर्स का क्या काम होता है, ये क्वेश्चन एनपीसीएल में पूछा जा चुका है। और इम्पल्स इफेक्ट जो इम्प्योरिटीज इफेक्ट क्या होते हैं, जैसे कार्बन का, सल्फर का, क्रोमियम का, नॉर्मली क्रोमियम और निकल इनको ज़्यादा पूछा जाता है। B C C, F C C, H C P structure के अंदर जो कि जो भी रहता है मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। आयरन कार्बन डायग्राम को अच्छे से पढ़ लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक। और जो कि हीट ट्रीटमेंट, हीट ट्रीटमेंट का एक सवाल आएगा, जैसे अगर मान लो एनीलिंग है, आपका नॉर्मलाइजिंग है, और इसके अलावा भी आपसे एनोडाइजिंग, पार्कराइजिंग है ना, शेरेडाइजिंग, ये सब क्यों करते हैं, तो एक ना एक सवाल तो देख लीजिएगा। और bearing made of the generally किसका बना होता है, ये ऐसा क्वेश्चन है जो कि कई बार पूछ लिया जाता है। आइसोट्रॉपिक और एनिसोट्रॉपिक में डिफरेंस ध्यान रखना, ये न्यूमेरिकल सॉरी मतलब एनपीसीएल की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल होता है। तो ये थे टोटल आठ टॉपिक्स या सब्जेक्ट बोल लो, जिनके लिए आपको काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में वो मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट के और सब्जेक्ट्स जैसे हैं वो भी मैं आपको दूंगा, बट आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, जो कर सकते हैं सब कुछ करें, ठीक। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।